गाजीपुर के सरकारी अस्पताल में अपने विधानसभा क्षेत्र के एक घायल से मिलने के लिए समाजवाद समाजवादी पार्टी के विधायक और पूर्व मंत्री यूपी ओपी सिंह आए हैं। और आपको बता दें कि मीडिया से बातचीत के दौरान उन्होंने गाजीपुर के जमानिया कोतवाली की कार्यशैली पर गंभीर आरोप लगाए। साफ कहा गया है कि जमानिया कोतवाली बिक रही है, अगर आपके पास पैसा है तो आप मर्डर करके भी छूट जाएँगे। उन्होंने प्रशासन और पुलिस पर भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप लगाते हुए कोतवाल जमानिया और एसडीएम पर जमकर भड़ास निकाली। इस बीच भ्रष्टाचार करके क्षेत्र की जनता को लूटने तक का आरोप लगा दिया गया। साथ ही आपको बता दें कि इस बीच उन्होंने मीडिया से रूबरू होते हुए कहा है कि इन सबको किसी से भी कोई डर नहीं। उन्होंने योगी सरकार में अधिकारियों की मनमानी का भी आरोप लगा दिया। आपको ये बताते चलें कि गाजीपुर के जमानिया थाना क्षेत्र के जमानिया कस्बे में बिजली विभाग के संविदा कर्मी मीटर रीडर रजनीकांत सिंह ने रविवार की रात को रास्ते में चेन लूटने में असफल बदमाशों द्वारा गले पर चाकू के वार के बावजूद एक हमलावर को पकड़ने और पुलिस को सूचना देने के बावजूद स्थानीय जमानिया कोतवाली पुलिस पर आरोप है कि उन्होंने आरोपी को छोड़कर अस्पताल में गहरे जख्म का इलाज करा रहे पीड़ित विद्युत कर्मी के ही खिलाफ मारपीट और एससी एसटी एक्ट के तहत एफआईआर दर्ज कर ली। और अब खबर Gorakhpur से है, जहाँ चलती हुई एक स्कूटी आग का गोला बन गई है। बता दें कि अचानक से इस स्कूटी में आग लग गई और स्कूटी पर सवार शख्स ने किसी तरह भागकर अपनी जान बचाई है। तस्वीरों में आपको दिखा दें कि यहाँ पर ये स्कूटी काफी बुरी तरह से जल रही है, आप देख सकते हैं। और आपको बता दें कि धू धू कर ये स्कूटी जलने का ये वीडियो सामने आया है। खोराबार थाना क्षेत्र के नंदानगर अंडरपास के अंदर का ये मामला है, जहां पर वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि स्कूटी काफी बुरी तरह से जल चुकी है और गाड़ी मालिक ने किसी तरह से कूदकर अपनी जान वहां से बचाई है, लेकिन जो स्कूटी है पूरी तरह से जलकर खाक हो चुकी है। और इस बीच खबर है मिर्जापुर से, जहां गंगा के बढ़ती रफ्तार को देखते हुए लोगों में दहशत का माहौल है। मिर्जापुर से इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें कि यहां पर गंगा का जलस्तर बढ़ चुका है और लगातार ये बढ़ाव की स्थिति बरकरार है और सुबह तीन सेंटीमीटर से बढ़ रही गंगा ने पांच सेंटीमीटर की रफ्तार पकड़ ली है। सुबह से अब तक 25 सेंटीमीटर तक गंगा बढ़ चुकी है। खतरे के निशान से सतहत्तर दशमलव सात दो चार से पिचहत्तर दशमलव शून्य पांच पर बह रही है गंगा। और आपको बता दें कि सुबह से ही ये बढ़ोतरी जारी है। तीन से पांच सेंटीमीटर की रफ्तार के साथ गंगा का जलस्तर बढ़ता जा रहा है और इसी बीच अब तक 25 सेंटीमीटर तक ये जलस्तर बढ़ चुका है और खतरे के निशान के बेहद नजदीक गंगा नदी पहुंच चुकी है। और आपको बता दें, लगातार हो रही भीषण बारिश के चलते गंगा नदी और तमाम ऐसी नदी नालों का जो जलस्तर है वो बढ़ चुका है। इसी क्रम में गंगा नदी का जो जलस्तर बढ़ रहा है, उस बढ़ाव की जो रफ्तार है वो अब तेज हो चुकी है, जिसकी वजह से प्रशासन अलर्ट है और नदी किनारे जो इलाके हैं उन्हें भी खाली कराया जा रहा है। और अब रुख करेंगे मथुरा का, जहाँ पर उप जिलाधिकारी प्रशासन विजय शंकर दुबे ने पत्रकारों से प्रेस वार्ता की और बताया है कि राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के अंतर्गत जून, जुलाई, अगस्त 2022 के सापेक्ष में नामक सोयाबीन ऑयल और साबुत चना 25 अगस्त 2022 से 31 अगस्त 2022 तक समस्त उचित दर दुकान से वितरण होगा। इसमें अंत्योदय धारकों को 21 किलो गेहूँ दो रुपए प्रति किलो, 14 किलो चावल तीन रुपए प्रति किलो और 1 किलो नमक, 1 किलो चना और 1 लीटर सोयाबीन ऑयल निःशुल्क और पीपीएच कार्ड धारकों को 3 किलो चावल, 3 किलो गेहूँ प्रति यूनिट दो रुपए प्रति किलो और तीन रुपए प्रति किलो के दर से और 1 किलो नमक, 1 किलो चना और 1 लीटर सोयाबीन ऑयल निःशुल्क उचित दर पर विक्रेता से 25 अगस्त से 21 अगस्त तक प्राप्त किया जा सकेगा। साथ ही साथ कई अहम जानकारियाँ भी साझा की गई, आपको बता दें।
ये राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के अंतर्गत माह जुलाई 22 का खाद्यान्न का वितरण जो है, ये इसका आवंटन प्राप्त हुआ है, जिसमें गेहूँ का आवंटन इकतालीस हज़ार चार सौ छियासी कुंटल और चावल का आवंटन बासठ हज़ार दो सौ उनतीस कुंटल का हुआ है, जिसमें अंत्योदय कार्ड धारकों को और पात्र गृहस्थी कार्ड धारकों को पच्चीस आठ बाईस से इकतीस आठ बाईस के बीच में वितरण किया जाएगा। इसमें अंत्योदय कार्ड धारकों को चौदह किलो गेहूँ और इक्कीस किलो चावल प्रति कार्ड और पात्र गृहस्थी के कार्ड धारकों को प्रति यूनिट दो किलो गेहूँ और तीन किलो चावल।